कोशिश करो, एक सवाल है इसको सॉल्व करो कि अगर एक capacitor है टू माइक्रोफैरेड का, समझने की कोशिश करना, ये टू माइक्रोफैरेड का है, इसको मैंने एक we volt की बैटरी लगा के फुली चार्ज कर लिया जितना हो सकता था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब स्विच इस बीच में स्विच लग गया है, अगर स्विच को मैंने वन के बजाय टू से कनेक्ट कर दिया तो एनर्जी डिसिपेटेड, एनर्जी लॉस। अब सबको पता है कि अगर एक capacitor है फुली चार्ज है, अनचार्ज के साथ कनेक्ट करते हो तो कंडक्टर के कनेक्शन में पोटेंशियल का डिफरेंस है और पोटेंशियल डिफरेंस होने की वजह से चार्ज का मूवमेंट हो जाएगा और उसमें कुछ ना कुछ एनर्जी जरूर लॉस होती है, वो हम पढ़ के आए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो ऑप्शन है कभी सही नहीं हो सकता, बराबर है। अभी दो हज़ार सत्रह वाला क्वेश्चन किए हो और उसमें हम करके देखे थे कि अगर ये टू माइक्रोफैरेड का है और ये भी टू माइक्रोफैरेड का है तो कितना लॉस होता था, पचास परसेंट एनर्जी लॉस होती थी। तो ये कभी सही नहीं हो सकता, पचास परसेंट से ज़्यादा ही लॉस होगा, मतलब या तो ए सही है या तो बी सही है मेरे भाई। चलो अब कौन सा सही है वो हम निकाल लेते हैं एग्जैक्ट, मतलब पचास परसेंट सक्सेस होने के चांस बढ़ गए ना भाई, हमारे पास करीब आ गए हम सक्सेस के। तो initial energy U, initial energy U is equal to Q square upon two C आ गया, बराबर है। ये पहले इक्वेशन इसको ऐसे ही रहने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ क्यू स्क्वायर वैल्यू भी डाल दो टू, और सी की वैल्यू कितना है, इनिशियली टू माइक्रोफैरेड है तो टू माइक कितना है, टू माइक्रो टेन की पावर माइनस सिक्स, मतलब ये आ जाएगा Q square upon four into ten की power minus six, that is equation number four first. और ये हमारी इनिशियल एनर्जी है जब हमने जी भर के चार्ज कर लिया जितना मेरा मन करता था, जितना ये चार्ज लेना चाहता था। फाइनली इस क्वेश्चन को करने के लिए दो हज़ार सत्रह वाला भी क्वेश्चन अच्छे से देख लेना। फाइनली जब मैं इसको इससे कनेक्ट कर दूंगा तो कुछ ना कुछ चार्ज का मूवमेंट होगा, कुछ एनर्जी इसको इसके पास आ जाएगी और कुछ एनर्जी लॉस हो जाएगी यार। तो वही लॉस का परसेंटेज पूछ रहा है, तो फाइनल एनर्जी जो है वो मैं इसी फार्मूले के लगाना चाह रहा हूँ, क्यू बाई टू और सी इक्विवेलेंट, सी इक्विवेलेंट। तो ये टू माइक्रोफैरेड है और एट माइक्रोफैरेड है, तो पैरेलल में कितने हो जाएंगे C dash, C plus C one plus C two, मतलब दो प्लस आठ कितना हो गया, दस माइक्रोफैरेड आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि Q square upon twenty into ten की power minus six, this is the final energy between इन दोनों के पास, पहले इन दोनों के पास, पहले इसके पास था वो इतना था, अब इन दोनों के पास इतना हुआ, किसी एक में नहीं है ना, किसी एक में निकालना होगा तो टू थाउजेंड सेवनटीन वाला क्वेश्चन देखना, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस निकालो, half C V square multiply कर दो। तो अब लॉस हमें निकालना है, तो loss in energy, loss in energy, तो ऑब्वियसली लॉस हुआ होगा, तो देख लेते हैं कितना लॉस हुआ। इनिशियली ज़्यादा थी तो ये initial energy minus final energy multiplied by initial energy multiplied by hundred, क्योंकि परसेंटेज लॉस पूछा है। तो इनिशियल एनर्जी क्यू अपान एक क्यू और टेन की पावर माइनस सिक्स कॉमन ले लो, one by minus one by twenty ये, तो फाइनली डिवाइडेड बाई क्यू और ये टेन की power minus four multiplied by four और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, तो क्यू स्क्वायर ये इसको ख़त्म कर दिया और फाइनली इधर ट्वेंटी और ट्वेंटी और ये सिक्सटीन और ये डिवाइडेड बाई फोर और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, मतलब ये आ जाएगा आ, आ, एक मिनट, ये वन बाई फोर, यहाँ से एक मिनट, यहाँ से कैलकुलेशन जो है थोड़ा सा मैं कुछ ज़्यादा ही फास्ट कर दिया, तो ट्वेंटी और ये सिक्सटीन सिक्सटीन और फोर और ये मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी और ये फोर ऊपर चला गया और ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो गया, तो फोर ने फोर को और टू से काट दो एट और ये आ जाएगा टू से काट दो फाइव और ये आ जाएगा टू से काट दोगे तो टेन, जीरो ने जीरो को, मतलब एट्टी परसेंट आ जाएगा। This is a percentage. तो फाइनली जो है वो एट्टी परसेंट, मतलब हम लोगों के पास बी ऑप्शन सही है, बराबर है। तो बाकी जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों वो दूसरे पार्ट में हम सॉल्व करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो, एनर्जेटिक रहो। Thank you.